नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है ये NCERT का महासंग्राम चल रहा है और इस महासंग्राम में कक्षा सेवन की अध्याय चार मुगल साम्राज्य आज पढ़ेंगे और बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे। इससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि पिछले दो दिन से मैं घर चला गया था, जिसकी वजह से कोई भी वीडियो आपको नहीं मिल रहा था, इसके लिए रियली सॉरी। आज से ऐसी गलती नहीं होगी, कंटिन्यू आपको वीडियो मिलेगी। और इसके साथ साथ में दोस्तों हमने आपसे वादा किया कि जब भी हम किसी भी चैप्टर को पढ़ेंगे उससे पहले उसके अभ्यास प्रश्न को जरूर देखेंगे, उसके बाद ही चैप्टर को पढ़ेंगे, जिससे कि हमें समझ भी आ सके और हमें आसानी भी लगे, पढ़ने में मजा भी आता रहे। और इसके साथ साथ में दोस्तों एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो आप पढ़ते हैं, जो आपको मैं क्वेश्चन देता हूं, उसका पीडीएफ में जरूर लिख के दिखाइए, मैं पक्का चेक करके आपको सेंड करूंगा। इसलिए प्लीज लिखने की कोशिश आज से ही डाल दीजिए। हो सकता है कभी देर हो जाए तो घबराने की जरूरत नहीं है, आपका कर्म है कि आप कंटिन्यू भेजिए और मेरा कर्म है कि मैं चेक करूं, इसलिए आप अपने कर्म पे खड़े उतरिए, बाकी मैं अपना कर्म देखूंगा। चलिए तो आज के सबसे पहले अभ्यास प्रश्न जो है उसको देख लेते हैं। क्या है अभ्यास प्रश्न? सबसे पहला क्वेश्चन जो है इसमें क्या है, सही जोड़े को बनाना है। मनसब, इसमें कौन से सही जोड़ा होगा उसको बताना होगा आपको। मंगोल, सिसोदिया राजपूत, उसके बाद राठौर राजपूत, उसके बाद नूरजहां, उसके बाद सूबेदार। इसको जो है सही जोड़ा आपको क्या करना, मिलाना। ये सही जोड़ा नहीं है जो बता रहा हूं, आपको बताना है, बस आपको बता रहा हूं। चलिए दूसरा क्वेश्चन जो है रिक्त स्थानों को भरना, फिल इन द ब्लैंक्स। इसमें क्या है, fill in the blanks. Akbar के सौतेले भाई मिर्जा हाकिम के राज की राजधानी थी, कहां थी बताना है। नेक्स्ट है दक्कन के पांचों जो है सल्तनत, Berar, Khandesh, Ahmednagar, fill in the blanks और फिल इन द ब्लैंक्स थी, क्या थी आपको बताना है। और नेक्स्ट जो है यदि जात एक मनसबदार के पद और वेतन का घोतक है तो सवार उसके फिल इन द ब्लैंक्स को दिखाता, क्या दिखाता है बताना है। नेक्स्ट जो है अकबर के दोस्त और सलाहकार अबुल फजल ने उसकी फिल इन द ब्लैंक्स के विचार को गढ़ने में मदद की, जिसके द्वारा वह विभिन्न धर्मों, संस्कृति, जातियों में बने समाज पर राज्य कर सका। तीसरा क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन पे वो है मुगल राज्य के अधीन आने वाले केंद्रीय प्रांत कौन-कौन से थे, इसको बताना, या कौन थे बताना। नेक्स्ट है मनसबदार और जागीर में क्या संबंध है, इसको बताना। ये सब जो है पचास शब्दों में लिखना आंसर, ध्यान रखिएगा इसका आंसर जो है पचास पचास शब्दों में आपको देना होगा। आइए समझें। पांचवा क्वेश्चन है मुगल प्रशासन के जमींदारों की क्या भूमिका थी, सौ शब्दों में आपको लिखकर मुझे दिखाना होगा। नेक्स्ट है शासन प्रशासन संबंधित अकबर के विचारों का निर्माण एवं धार्मिक विद्वानों से होने वाली चर्चाएं कितनी महत्वपूर्ण थी, सौ शब्दों में लिख के हमको दिखाना होगा आपको पीडीएफ के फॉर्म में। नेक्स्ट है मुगलों में ने खुद को मंगोल की अपेक्षा तैमूर वंशज होने में क्यों बल दिया, मतलब क्या है मुगलों जो है खुद को मंगोल की अपेक्षा जो है तैमूर वंशज में होने का क्यों बल दिया, इसके बारे में आपको बताना है, सौ शब्दों में बताना है।
सातवां के बाद आठवां क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन में विचार करते हैं, भू राजस्व से प्राप्त होने वाले आय मुगल साम्राज्य में अस्थायित्व के लिए कहां तक जरूरी था? सौ शब्दों में इसको भी बताना होगा, सौ शब्दों से कम नहीं, ध्यान रखिएगा। अस्सी और सौ शब्दों के बीच में आपको बताना होगा, सौ से ज्यादा मत चला जाए, इसका ख्याल रखना होगा। मुगलों के लिए केवल तुरानी या कहें तो ईरानी ही नहीं बल्कि विभिन्न पृष्ठभूमियों के मनसबदारों की नियुक्ति क्यों महत्वपूर्ण थी, इसके लिए आपको पचास शब्दों में इसका आंसर लिखना होगा। नेक्स्ट है, मुगल साम्राज्य के राज समाज जो है, समाज की तरफ वर्तमान भारत आज भी अनेक सामाजिक सांस्कृतिक इकाइयों से बना हुआ है, क्या यह राष्ट्रीय एकीकरण के लिए एक चुनौती है? इसको सौ शब्दों में बताना होगा। जो मुगल साम्राज्य में है वो क्या आज है, इसको जो है आपको समझाना है। नेक्स्ट है, मुगल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था के लिए कृषक जो है अनिवार्य थे, क्या आप सोचते हैं कि वे आज भी इतने ही महत्वपूर्ण हैं? आपको बताना, जो मुगल साम्राज्य में कृषि अर्थव्यवस्था थी उसको जोड़ना है उस टाइम से इस टाइम में, कृषक अनिवार्य थी उसके बारे में बताना है। क्या आज भारत में अमीर और गरीब, ध्यान रखिएगा, अमीर और गरीब के बीच आय का फासला मुगलों के काल की अपेक्षा कहीं अधिक बढ़ गई है, इसको आपको बताना होगा। चलिए अब आते हैं इसके चैप्टर पे एक एक करके। ये रहा आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन समझ में आ ही गया होगा। अब आते हैं मुगल साम्राज्य को बेहतरीन तरीके से अब जो है समझते हैं। नेक्स्ट है, मध्यकाल में किसी भी शासक के लिए भारतीय उपमहाद्वीप जैसे बड़े-बड़े क्षेत्र पर जहां पर लोगों को सांस्कृतिक जो संस्कृतियों है उसमें अधिक विविधताएं हो, शासन का पाना अत्यंत ही कठिन कार्य था। अपने पूर्ववर्ती और विपरीत मुगलों से एक साम्राज्य की स्थापना की और अपना कार्य पूरा किया, जो अब तक केवल छोटी अवधि के लिए ही संभव जान पड़ता था। सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध में, ध्यान रखिएगा, सोलहवीं सदी के क्या है, उत्तरार्ध है, ध्यान रखिएगा, एक होता उत्तरार्ध और एक होता पूर्वार्ध। तो उत्तरार्ध में इधर रह जाएगा और पूर्वार्ध में यहां आ जाएगा, और यह हुआ मध्य हुआ। सोलहवीं सदी का मतलब क्या होगा, पंद्रह सौ पचास के बाद मध्य कह रहा, तो सोलहवीं का मतलब क्या होगा पंद्रह सौ, और मध्य कह रहा तो बीच में पंद्रह सौ पचास, ठीक है ना। इस सदी के उत्तरार्ध में ध्यान रखिएगा, उत्तरार्ध में इस दिल्ली से आगरा, ध्यान रखिएगा, इन्होंने दिल्ली से आगरा में अपने राज्य का विस्तार शुरू किया और सत्रहवीं शताब्दी के लगभग संपूर्ण महाद्वीप पर अधिकार प्राप्त कर लिया। उन्होंने प्रशासन के ढांचे तथा शासन संबंधित जो विचार लागू किए थे वे उनके राज्य के पतन के बाद भी टिके रहे। यह एक ऐसा राजनीतिक धरोहर थी जिसके प्रभाव को उपमहाद्वीप में उसके पश्चात आने वाले शासक अपने को अछूता ना रख सके। आज भी भारत के प्रधानमंत्री स्वतंत्रता दिवस पर मुगल शासकों के निवास स्थान दिल्ली के लाल किले पर जो है प्राचीन राष्ट्र को संबोधित करते हैं। कहने का मतलब कि मध्यकाल के जो शासक थे वो जिस तरीके से क्षेत्र में फैले हुए थे उनको हटा के फिर मुगल साम्राज्य की स्थापना करना कोई आसान बात नहीं थी, बहुत मुश्किल थी। उसके बाद धीरे धीरे जैसे ही सोलहवीं सदी के जो है उत्तरार्ध में, ध्यान रखिएगा सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध में मतलब बाद में, सोलहवीं का मतलब क्या होगा पंद्रह सौ, ध्यान रखिएगा पंद्रह सौ से पंद्रह सौ निन्यानवे के बाद में, उत्तरार्ध में यानी बीच के बाद में, यहां पे दिल्ली और आगरा में अपने राज्य का विस्तार शुरू हो गया था मुगलों का। उसके बाद से यहीं के बाद में उन्होंने प्रशासन के ढांचे, शासन संबंधित जो भी विचार लागू किए वो उनके राज्य के जो है पतन के बाद भी उसी तरीके से टिके रहे। जिस तरीके से पतन हुआ लेकिन उनके जो प्रशासन व्यवस्था थी वो आज भी उसी तरीके से टिके रहे। इसके पश्चात आने वाले जितने भी शासक हुए, जो राजनीतिक धरोहर थी, इससे आने वाले जो भी पतन होने के बाद में उनकी जो राजनीतिक धरोहर थी उसका प्रभाव उपमहाद्वीप में जब पतन हो गया उसके बाद भी ये आगे बढ़ता रहा। आज भी प्रधानमंत्री हो स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर ही लाल किले पे, ध्यान रखिएगा, लाल किले के प्राचीन जो राष्ट्र है उस पे चढ़ के, यानी वहीं से जो है राष्ट्र को संबोधित करते हैं आज भी। ये जो देख रहे हैं ये लाल किला है, ध्यान रखिएगा ये लाल किला है। मुगल कौन थे आइए समझते हैं। मुगल कई बार आपने पढ़ा NCERT में तो खैर नहीं आप पढ़ते हैं, लेकिन Lucent में, क्राउन में, या फिर जो ऑथेंटिक बुक जो होती है उसमें पढ़ते हैं। लेकिन क्या आपको पता भी है मुगल कौन थे? चलिए आज समझते हैं बेहतरीन तरीके से। मुगल दो महान शासक वंशों के वंशज थे। मुगल जो है दो महान शासक थे, उनके क्या थे? वंशज थे। माता की ओर से वे मंगोल शासक चंगेज खां, जो चीन और मध्य एशिया के कुछ भाग पे राज करता था, के उत्तराधिकारी थे, और पिता की ओर से वे ईरान, इराक और वर्तमान जो है तुर्की शासक तैमूर, ध्यान रखिएगा तैमूर जिसकी मृत्यु चौदह सौ चार में हुई थी, के वंशज थे। परंतु मुगल अपने को मुगल या मंगोल कहलवाना पसंद नहीं करते थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि चंगेज खान से जुड़ी स्मृतियां सैकड़ों व्यक्तियों के नरसंहार से संबंधित थी और यही स्मृति मुगलों के प्रतियोगिता के उज़्बेकों से संबंधित थी। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो तैमूर वंशज होने का गर्व का अनुभव करते थे ज्यादा इसीलिए क्योंकि उनके इस महान पूर्वज ने तेरह सौ अंठानवे में दिल्ली पे कब्जा किया था। कहने का मतलब मुगल कौन थे, तो ध्यान रखिएगा मुगल जो थे दो महान शासकों के वंशज थे। एक वंशज जो हुए उनके, ध्यान रखिएगा माता जो थी कहां की थी, तो मंगोल शासक की ओर से चंगेज खान की, और दूसरा जो है उनके पिता जो थे वो कहां से थे, तो हमेशा ध्यान रखिएगा उनके पिता जो ईरान, इराक, वर्तमान तुर्की जो शासक थे तैमूर थे।
लेकिन इसलिए ये अपने वंश में नहीं लगाते थे, ध्यान रखिएगा चंगेज, इसीलिए क्योंकि इनको पता था कि चंगेज ने बहुत सारे जो है नरसंहार किए हैं, जिसकी वजह से ये लगाना पसंद नहीं करते थे। और दूसरी तरफ अगर तैमूर को लिया जाए, तैमूर वंशज, तो इन पे होने पे गर्व अनुभव करते थे ज्यादा, इसीलिए क्योंकि इनके जो है महान पूर्वज जो थे वो दिल्ली पे तेरह सौ अंठानवे में कब्जा कर लिए थे। क्लियर हो गया ना मुगल का, अब तो कभी ना भूलिएगा। अब आते हैं आगे, इस चित्र में देखिए, थोड़ा सा इसको एक बार डिटेल से कर लेते ताकि मजा आ जाए, क्योंकि मैं छोड़ूंगा तो आप भी छोड़ दीजिएगा, ये मैं गारंटी जानता हूं, क्योंकि जो चीज मैं छोड़ दिया वो किसी भी हालात में आप नहीं पढ़िएगा, मुझे अच्छे तरीके से पता, आप हंस लीजिए लेकिन यही सही है। आते हैं तैमूर उसके उत्तराधिकारी मुगल सम्राटों के लघु चित्र। मध्य में जो है वो कौन है? तैमूर है। मध्य में यानी बीच में कौन है? तो तैमूर है, यही है तैमूर। और इसके दाहिने ओर ध्यान रखिएगा उसका पुत्र जो है मीर शाह, जो कि प्रथम मुगल सम्राट में दाहिनी ओर, दाहिनी ओर का मतलब क्या हुआ? इस ओर में, ध्यान रखिएगा इस ओर में जो है वो कौन है? उसका पुत्र जो है मीरन शाह, जो प्रथम मुगल सम्राट बाबर का लकर दादा था, ध्यान रखिएगा लकर दादा। उसके बाद अबू सैद बाबा, बाबर का दादा हुआ। उसके बाद तैमूर के बाईं ओर सुल्तान मोहम्मद मिर्जा, बाईं ओर सुल्तान मोहम्मद मिर्जा था जो कि बाबर का परदादा था। और उमर शेख बाबर का क्या था? पिता था, ध्यान रखिएगा उमर शेख बाबर का पिता था। तैमूर के दाहिने ओर से तीसरे और चौथे और पांचवें व्यक्ति मुगल सम्राट बाबर, अकबर और शाहजहां, उसकी दाईं ओर इसी क्रम में हुमायूं, जहांगीर और औरंगजेब। इस ओर में अगर देखिएगा, ध्यान रखिएगा, इस ओर में अगर देखिएगा तो कौन कौन बैठा हुआ है? तो ध्यान रखिएगा बाबर, अकबर और शाहजहां। उसकी दूसरी ओर अगर देखिएगा दाईं ओर, तो इधर जो ये सब बैठे हुए हैं ये कौन से हैं? तो हुमायूं, जहांगीर, औरंगजेब है। ध्यान रखिएगा हुमायूं, जहांगीर और औरंगजेब है। चलिए बस फील कर लीजिए ना, और क्या इसमें देखना कौन सा जरूरी है। चलिए, इन्होंने अपनी वंशावली का प्रदर्शन चित्र बनाकर किया। प्रत्येक मुगल शासक जो है तैमूर को अपना जो है अपना चित्र बनवाया करते थे, तैमूर के साथ जो है अपना चित्र बनवाया करते थे। और देखिए जो तैमूर और मुगलों के समूह तस्वीर प्रस्तुत करते थे। चलिए मुगल सैन्य अभ्यास अभियान क्या था इसको समझते हैं। प्रथम मुगल शासक बाबर, ध्यान रखिएगा 1526 से 1530 एकदम याद रखना है। अब जो है बहुत इंपॉर्टेंट चलेगा, मुगल काल चल रहा है, इसको गलती से मिस मत कीजिएगा, एकदम घोंट पकड़ के इसको पी जाइए, बस सुनिए, सब कुछ अंदर मैं डाल दूंगा। बाबर है, इसका कहां से कब तक टाइमिंग है? 1526 से 1530 तक, चार साल। जब चौदह सौ चौरानवे में, ध्यान रखिएगा, जब चौदह सौ चौरानवे में फरघाना राज के उत्तराधिकारी प्राप्त किया तो इसकी उम्र केवल 12 वर्ष थी।
ध्यान रखिएगा, चौदह सौ चौरानवे में इसकी उम्र क्या थी? बारह वर्ष थी। मंगोल की दूसरी शाखा उज़्बेकों पर आक्रमण के कारण उसे अपने पैतृक गद्दी छोड़नी पड़ी और अनेक वर्षों तक भटकने के बाद उसने पंद्रह सौ चार में काबुल पर कब्जा कर लिया। अनेक वर्ष तक भटकता रहा, भटकते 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 फिर बाबर जो है काबुल पे क्या करता है? कब्जा करता। पूरी कहानी बाबर पे दौड़ रही है, एकदम ध्यान रखिएगा। उसके बाद पंद्रह सौ छब्बीस में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत में हरा देता बाबर। एकदम याद रखिएगा, पानीपत में कौन हराता है? तो ध्यान रखिएगा, बाबर हराता किसको? सुल्तान अब्राहम लोदी को हरा देता पानीपत के युद्ध में और दिल्ली और आगरा को अपने कब्जे में कर लेता है। कब? तो पंद्रह सौ छब्बीस में। क्या कभी आपको लगता है ऐसे अगर पढ़ा जाए तो आप भूल जाइएगा? अब सब कुछ क्लियर हो रहा है। एक तरीके से क्या है, बाबर सब जगह से टूटता हुआ जा रहा है। पंद्रह सौ चार में काबुल पे कब्जा कर लेता है क्योंकि बेचारा बड़ी तरीके से भटक रहा है। और पंद्रह सौ छब्बीस में, चार के बाद फिर छब्बीस में क्या करता है, दिल्ली के सुल्तान होता है अब्राहिम लोदी, उसको क्या करता है, पानीपत के युद्ध में खत पूरी तरीके से हराता है और हराने के बाद यहीं से जो है आगरा और दिल्ली पे अपना कब्जा जमा लेता है। क्लियर हो गया। अब यहां के बाद इस लंबे घटनाक्रम के बाद में कोई पुनरावृत्ति को ढूंढ, अब यहां तो छोड़ दीजिए। चलिए आते हैं मुगल सम्राट, क्योंकि जो जरूरत नहीं है उसको पढ़ने से और वीडियो बड़ा बनाने से कोई मतलब नहीं बनता। अगर आप पढ़ सकते हैं तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए। चलिए मुगल सम्राट प्रमुख जो है अभियान और घटनाएं, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। सबसे पहले बाबर का आता पंद्रह सौ छब्बीस से पंद्रह सौ तीस तक। अभी जस्ट मैं बता, पंद्रह सौ छब्बीस में क्या होता, पानीपत के मैदान में अब्राहिम लोदी और उसके अफगान जो है समर्थक को हराया जाता है। उसके बाद पंद्रह सौ सत्ताईस में, छब्बीस के बाद सत्ताईस में, उसके बाद क्या होता, खानवा के राणा सांग और राजपूत राजाओं और उनके समर्थकों को क्या करता, हराया जाता है। पंद्रह सौ अट्ठाईस में क्या होता है, चंदेरी के राजपूत को क्या करता है, इसने हराया। उसके बाद अपनी मृत्यु से पहले दिल्ली और आगरा पर क्या करता है, मुगल नियंत्रण स्थापित कर लेता है। क्लियर है। अब देखिए पंद्रह सौ छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस, तो पानीपत का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ छब्बीस में पानी, उसके बाद खाना खाता है, छब्बीस में पहले पानी पीता फिर खाना खाता है, उसके बाद जो है मन चंगा कर लेता, चंगा चंगा। जब जब पानी पी लिया, जब खाना खा लिया, उसके बाद क्या होता है, मन चंगा चंगा। ट्रिक है, इसको समझ लीजिए, चंगा चंगा हो जाता है। यानी सबसे पहले पानीपत, फिर खानवा और फिर चंगा चंगा, मतलब चंदेरी का युद्ध हुआ था। और सीरीज आपको पता ही है, पंद्रह सौ छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और तीस में तो ये चला ही जाता दुनिया से। लेकिन जाते जाते दिल्ली और आगरा पर क्या करता है, नियंत्रण कर लेता है। अब कभी आप भूलिएगा, आपको लगता है पानीपत का, खानवा का या फिर चंदेरी का पूछेगा तो पहले पानी पिया, फिर खाना खाया। अब इसलिए पहले खाना खाने से थोड़ा सा पानी पी लेते हैं, उसके बाद खाना खाते हैं, उसके बाद चंगा चंगा होके निकल जाते हैं। याद हो गया। अब आते हैं हुमायूं के बारे में। पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ चालीस और पंद्रह सौ पचपन से पंद्रह सौ छब्बीस, इसके बीच में जो एवं लिख गया, इसका मतलब है चालीस से लेकर पचपन के बीच में ये पंद्रह साल कहां रहे, तो पंद्रह साल की सत्ता हाथ से निकल गई है। कैसे निकली है अभी डिटेल से बताते हैं आपको।
अब देखिए, हुमायूं अपने पिता की वसीयत अपने जायदाद को बंटवारा किया। प्रत्येक भाई का एक एक प्रांत मिला। इसके भाई मिर्जा जो कामरान है उसकी महत्वाकांक्षाओं के कारण हुमायूं, हुमायूं अपने अफगान प्रतिद्वंदियों का सामना जो है फीका पड़ गया। शेर खान, शेर खान ने हुमायूं को दो बार हराया था, ध्यान रखिएगा। शेर खान जो है, याद रखिएगा, शेर खान हुमायूं को दो बार हट-, हराता है, पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा में और पंद्रह सौ चालीस में कन्नौज में। और इन पराजयों से इन्होंने ईरान की ओर जो है जाने पे बाध्य कर देता, किसको? हुमायूं को। अब ध्यान रखिएगा कौन, तो शेर खान। शेर खान एकदम ध्यान रखिएगा, यही शेर खान वही है शेरशाह सूरी जिसको कहते हैं, शेरशाह सूरी आपका जो बिहार का था, याद कीजिए शेरशाह सूरी। इसको और डिटेल में पढ़ाएंगे, बस यहां पे इतना ही ध्यान रखना है कि दो बार जो है हुमायूं को हराता है शेरशाह सूरी। पहले कब हराता है? पंद्रह सौ उनचालीस में और फिर चालीस में। एक बार जो है चौसा में युद्ध होता है। चौसा कहां पे है? तो ध्यान रखिएगा चौसा जो है बिहार में है, बक्सर जिला के पास में है, ध्यान रखिएगा। चौसा, चौसा के युद्ध में एक बार आता है और दूसरा पंद्रह सौ चालीस में कन्नौज। कन्नौज कहां पे है? तो ध्यान रखिए कन्नौज यू, यूपी में है, जहां पे सबसे अधिक इत्र का जो है वहां पे बनता है। तो ये चीज भी आप ध्यान रख लीजिएगा। थोड़ा सा डिटेल में बताता हूं ताकि आपको मजा आ जाए पढ़ने में। ईरान में हुमायूं की सफाविद शाह की मदद ली और इसने पंद्रह सौ पचपन में दिल्ली पर पुनः कब्जा कर लेता। उसके बाद पंद्रह सौ पचपन में फिर से जो है लौट के दिल्ली पे कब्जा कर लेता और इससे अगले वर्ष तक इमारत की एक दुर्घटना में इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद अगले ही वर्ष में क्या होता है, लाइब्रेरी की सीढ़ी से चलते वक्त ये गिर जाता है और वहीं पे मृत्यु हो जाती है। सबका डिटेल पढ़ेंगे, बस यहां पे थोड़ा सा इतना ही पढ़ के आगे निकलते हैं। उसके बाद आता है अकबर का टाइमिंग। तेरह वर्ष की अल्पायु में अकबर जो है सम्राट बन जाता है। इसके शासनकाल में तीन अवधियों में विभाजित किया गया। तीन अवधियों में इसकी शासनकाल को विभाजित किया गया। पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ, सॉरी, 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 पंद्रह सौ छप्पन, पंद्रह सौ सत्तर के मध्य अकबर और अपने संरक्षक बैरम खान और अपने घरेलू कर्मचारियों जो है से स्वतंत्र हो गया। इसने सूरी और अन्य अफगान निकटवर्ती राजा मालवा और गोंडवाना तथा सौतेले भाई मिर्जा हाकिम और उज़्बेकों को विद्रोह को दबाने के लिए जो है सैन्य अभियान चलाता और पंद्रह सौ अड़सठ में जो है सिसोदिया की राजधानी चित्तौड़ और पंद्रह सौ उनहत्तर में रणथंभौर पर कब्जा कर लेता है। पंद्रह सौ सत्तर से पचासी के मध्य में गुजरात के विरुद्ध सैनिक अभियान, इन अभियानों के पश्चात इसने पूर्व में बिहार, बंगाल, उड़ीसा में अभियान चलाए थे। इन्होंने पंद्रह सौ उना, पंद्रह सौ उनासी से अस्सी, ध्यान रखिएगा, मिर्जा हाकिम के पक्ष होते हुए विद्रोह ने और जटिल कर दिया और पंद्रह सौ पचासी से 1605 के मध्य में अकबर के साम्राज्य का विस्तार होता और उत्तर पश्चिम के अभियान चलाए जाते हैं। सफाविदों को हराकर कंधार पर कब्जा कर लिया जाता और कश्मीर को भी जोड़ लिया जाता है। मिर्जा हाकिम की मृत्यु के पश्चात काबुल को भी इसने अपने राज्य में मिला लिया और दक्कन के जो अभियानों की शुरुआत हुई थी और बरार, खानदेश और अहमदनगर के कुछ हिस्से को भी इस उन्होंने अपने राज्य में मिला लिया। क्या क्वेश्चन से मैचिंग कर रहा है, ध्यान लगाइए। अब यहां पे पूरे अकबर की इतिहास है, इसको बताने की कोई जरूरत नहीं है। इसकी जो शासन है तीन भागों में बटा हुआ है, बस इतना आपको ध्यान रखना है। और कब कब क्या क्या किया है इसको जो है बताने की कोई जरूरत नहीं, एक बार पढ़ लीजिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। और डिटेल से तो इसको पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे। अब आते हैं जहांगीर के बारे में। जहांगीर 1605 से 1626 के बीच में होता है। जहांगीर अकबर के सैन्य अभियानों को आगे बढ़ाता और मेवाड़ के सिसोदिया, ध्यान रखिए सिसोदिया शासक अमर सिंह को मुगलों की सेवा स्वीकार की और इसके बाद सिख, अहोम और अहमदनगर के खिलाफ जो अभियान चलाएगा और पूर्णतः जो है सफल नहीं होता है। जहांगीर के शासन के अंतिम वर्षों में राजकुमार खुर्रम, जो बाद में सम्राट शाहजहां कहलाए, ने विद्रोह किया और जहांगीर की पत्नी नूरजहां, ध्यान रखिएगा जहांगीर की पत्नी नूरजहां ने शाहजहां को हाशिए पर ढकेलने का प्रयास किए जो कि असफल रहे। अब आते हैं शाहजहां का टाइमिंग, थोड़ा सा शाहजहां इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेते हैं। शाहजहां क्या 1626 से सोलह सौ अड़सठ, सॉरी सोलह सौ अंठावन दक्कन में जो है शाहजहां के अभियान जारी रहे। अफगान अभिजात खान जो है जहान लोदी ने विद्रोह किया और वह और वह पराजित हुआ। अहमदनगर के विरुद्ध अभियान हुआ जिसमें बुंदेलों की हार हुई और ओरछा पर कब्जा कर लिया गया। उत्तर पश्चिम में जो है बल्ख पर कब्जा करने से जो है उज़्बेकों के विरुद्ध अभियान हुआ और जो कि असफल रहा। परिणाम स्वरूप कंधार सफाविदों के हाथ में चला गया। 1632 में अंततः अहमदनगर ने मुगलों राज्य को अपने में मिला लेता। 1632 में मुगल अपने अहमदनगर को अपने राज्य में मिला लेता और बीजापुर के सेनाओं ने सुलह करके निवेदन करता है। और यही सी पूरी की पूरी शाहजहां की ये कहानी थी। बस छोटा सा पार्ट है, अभी बस एक नजर देख लेते हैं, बस एक नजर, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन यहां से कभी नहीं पूछा जाता है, लेकिन आपको बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। अब, अब आते हैं औरंगजेब। औरंगजेब का टाइमिंग क्या है? सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात तक। यहां के बाद जो है मुगलों का जो है पतन होना शुरू हो जाता औरंगजेब के टाइम में। सोलह सौ तिरसठ, ध्यान रखिए सोलह सौ तिरसठ में उत्तर पूर्व अहोम पर पराजय हुआ, परंतु इसने सोलह सौ अस्सी में पुनः विद्रोह कर देता और उत्तर पश्चिम जो है यूसुफ जई और सिखों के विरुद्ध जो है अभियान को अस्थायी सफलता मिली। और मारवाड़ में राठौर राजपूत मुगलों के खिलाफ जो है विद्रोह कर देता है। कौन? तो औरंगजेब। और इसी कारण से इसकी आंतरिक राजनीतिक और उत्तराधिकारी के मसले जो है मुगलों को हस्तक्षेप करके मराठा सरदार शिवाजी के विरुद्ध जो है मुगल अभियान जो है प्रारंभ सफल हुआ, परंतु औरंगजेब ने शिवाजी का अपमान किया और शिवाजी आगरा स्थित मुगल कैद खाने से भाग निकले। इन्होंने अपने को स्वतंत्र शासक घोषित करने के पश्चात मुगलों के विरुद्ध पुनः अभियान चलाते हैं। उसके बाद राजकुमार अकबर और औरंगजेब के विरुद्ध जो है विरोध किया गया, जिसमें उसने मराठे और दक्कन के सुल्तान को जो है सहयोग मिला। अंततः सफावदी ईरान भाग जाता है। अब अकबर ने विद्रोह के पश्चात औरंगजेब को दक्कन के शासकों के विरुद्ध सेनाएं भेजी और 1685 में बीजापुर और 1687 में गोलकुंडा मुगलों ने अपने राज्य में मिला लेता। कब? ये क्वेश्चन कई बार पूछा। 1685 में बीजापुर को, 1687 में गोलकुंडा को अपने राज्य में मिला लेता है। औरंगजेब का, औरंगजेब का जो है दक्कन, दक्कन में जो है मराठों के द्वारा छापामारी जो पद्धति है उसका उपयोग कर रहे थे और इसी विरुद्ध अभियान के प्रबंधन स्वयं किया। औरंगजेब ने उत्तर भारत के सिखों, जाटों और सतनामियों और उत्तर पूर्व में अहोम, दक्कन में मराठियों के विरुद्ध सामना करना पड़ा और इनकी मृत्यु पश्चात उत्तराधिकारी के लिए जो है फिर से युद्ध जो है शुरू हो जाता है मुअज्जम के लिए और अंत में मुअज्जम ही बनता आगे चलने के बाद शासक, और उसकी भी डिटेल में बताएंगे। बस इतना अभी आपको जानना है। ये सब क्षेत्र है, बस देख लीजिए। 1605 में अकबर का टाइमिंग का जो क्षेत्र है वही सब था। अब, अब आते हैं उत्तराधिकार के मुगल परंपरा क्या थी, इसको थोड़ा सा समझते हैं। मुगल ज्येष्ठ अधिकार के नियमों में विश्वास नहीं करते थे। जो ज्येष्ठ अधिकार होता था उसके नियम में मुगल विश्वास नहीं करते थे। इसमें ज्येष्ठ पुत्र अपने पिता के राज्य का उत्तराधिकारी होता था। इसके विपरीत उत्तराधिकारी वे शहजादा को मुगल और तैमूर वंश की प्रथा को अपनाते थे, जिसमें उसने उत्तराधिकारी का विभाजन समेत पुत्रों में कर दिया जाता था। तालिका एक में दिए गए रंगीन उद्धरणों को पढ़िए और मुगल जो राजकुमार के विरुद्ध से जुड़े प्रमाण जो है प्रमाणों पर गौर कीजिए। उसके अनुसार उत्तराधिकारी में कौन सा तरीका सही था ज्येष्ठ उत्तराधिकारी का। तो देखिए यहां पे क्या था, उत्तराधिकारी की जो मुगल परंपरा थी, जो ज्येष्ठ पुत्र होता था, ज्येष्ठ मतलब समझ में आना, जो सबसे बड़ा होता था उसी को जो है अधिकार दिया जाता था। और अगर आपको अधिकार मिल गया है तो तैमूर वंश की प्रथा को अपनाते थे। उसके बाद आपको तैमूर वंश की प्रथा को आपको अपनाते हुए आगे की ओर बढ़ना होगा। अब थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। राजपूतों के साथ मुगलों की शादी, ये क्या थी? जहांगीर की मां, ध्यान रखिएगा, जहांगीर की मां कच्छवा की राजकुमारी थी। ध्यान रखिएगा, कच्छवा की राजकुमारी थी जहांगीर की मां। वह अंबर वर्तमान में जयपुर के राजपूत शासक की पुत्री थी। शाहजहां की मां और एक राठौर राजकुमारी थी। वह माबैर जोधपुर के राजपूत शासक की पुत्री भी थी।
अब आते हैं मुगलों के अन्य शासकों के साथ संबंध कैसे थे। मुगलों का जो है अन्य शासक जो थे उसके साथ इनका संबंध कैसा था, तालिका एक को फिर से देखें और आप, आप बताएंगे। मुगलों के साथ इनके शासकों के विरुद्ध लगातार अभियान किए। इन्होंने अपनी सत्ता को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। जब मुगल शक्तिशाली हो गए तो अन्य कई शासकों ने स्वेच्छा से इनकी सत्ता को स्वीकार कर ली। राजपूत ने इसका एक जो अच्छा उदाहरण है, अनेक अनेकों ने मुगल घराने में अपनी पुत्रियों को विवाह करने का उच्च पद प्राप्त किए और परंतु इकाइयों ने इनका विरोध भी किया। कहने का मतलब ये कि जो भी मुगल थे, ध्यान रखिएगा, मुगल जो है धीरे धीरे सत्ता प्राप्त करने के लिए जो क्षेत्रीय दल थे उसका सहयोग किए और फिर धीरे धीरे जब सत्ता इसने अधिकार कर लिया तो फिर यहां पे जो है स्वेच्छा से जो भी जो भी क्षेत्रीय दल थे वो सारे के सारे इसको क्या किए, मुगल जो साम्राज्य था, मुगल जो शासन था उसको जो है इच्छा से स्वीकार कर लिए थे। उसके बाद धीरे धीरे जो भी राजपूत थे वो अपनी पुत्रियों की विवाह जो है मुगल साम्राज्य में करना शुरू कर दिए, जिनसे उनकी पद प्रतिष्ठा भी आगे बढ़ने लग गई। मेवाड़ के सिसोदिया राजपूत लंबे समय तक मुगलों की सत्ता स्वीकार करने से इनकार करते रहे। जो मेवाड़, ध्यान रखिएगा, मेवाड़ के जो सिसोदिया थे लंबे समय तक मुगलों की सत्ता स्वीकार करने से इनकार करते रहे, परंतु जब भी वे हारे तो मुगलों ने उनके साथ जो है सम्मानीय व्यवहार किया। ध्यान रखिएगा, जब भी वे हारते थे तो मुगल जो है उनके साथ सम्मानीय व्यवहार किया जाता था, दुर्व्यवहार नहीं किया जाता था। उन्हें उनकी जागीर, जो वतन होता था, वतन के जागीर के रूप में वापस कर दी जाती थी हारने के बाद भी, पराजित करने पर, परंतु अपमानित ना करने के बीच में सावधानी से बनाए रखने संतुलन की वजह से मुगल भारत में अनेक शासकों और सरदारों को अपना प्रभाव बढ़ाए, बढ़ा पाए। परंतु इस सुल्तान को हमेशा जो है बरकरार रखना कठिन था। एक बार फिर से तालिका एक को देखिए और गौर कीजिए कि शिवाजी मुगल सत्ता स्वीकार करने आए तो औरंगजेब ने उनका अपमान किया और इस अपमान का क्या परिणाम हुआ। एक बार तालिका को देखिएगा। कहने का मतलब कि ये लोग जो है मेवाड़ के सिसोदिया को हराते थे, क्षेत्रीय जो भी होते थे हराते थे, लेकिन कभी भी अधिकार नहीं करते थे और इन्हें बेइज्जती नहीं कर दिया जाता था। लेकिन एक बार जो है शिवाजी, शिवाजी जो है मुगल सत्ता स्वीकार करने आए तो औरंगजेब ने उनका अपमान किया और इस अपमान का क्या बदला हुआ आइए जानते हैं थोड़ा सा। अब जो है मनसबदार और जागीरदार, मनसबदार और जागीरदार ये क्या है, जैसे जैसे साम्राज्य में विभिन्न क्षेत्र सम्मिलित होते गए, साम्राज्य में बहुत सारे क्षेत्र जो है जुड़ते गए, वैसे वैसे मुगलों में तरह तरह की सामाजिक समूहों की सदस्यता प्रशासन में नियुक्ति करना आरंभ किया। शुरू शुरू में ज्यादातर सरदार तुर्की यानी कि तुरानी, तुर्की जो तुरानी थे उसी को तुर्की का, आज के डेट में उस समय में तुरानी, अभी तुर्की, तुर्की थे। लेकिन अब वो छोटे छोटे समूह के साथ में उन्होंने शासक वर्ग में ईरानियों, भारतीय मुसलमानों, अफगानों, राजपूतों, मराठों और अन्य समूह में सम्मिलित किया और मुगलों की सेवा में आने वाले नौकर साहब मनसबदार कहलाए। कहने का मतलब ये कि पहले सबसे पहले मनसबदार देखते हैं क्या है। वैसे मुगलों ने तरह तरह के सामाजिक समूह के सदस्य को प्रशासन की नियुक्त करना शुरू कर दिया। ज्यादातर सरदार जो थे वो तुरानी थे। अब वो छोटे छोटे समूह में जो है शासक वर्ग में ईरानी हो गए, भारतीय हो गए, मुसलमान हो गए, अफगान हो गए, राजपूत हो गए, मराठा हो गए, अन्य सब जो है सम्मिलित होने लगे। और मुगलों की सेवा में आने वाले जो नौकरशाह होते थे, जो मुगल की सेवा में आने वाले नौकरशाह होते, मुगलों को मदद करने के लिए, उनके काम करने के लिए, उनको हम कहते थे मनसबदार। अब क्लियर हो गया? कई बार मनसबदार पढ़े लेकिन आपका क्लियर नहीं होगा। ईमानदारी से बोलिए, सही बोलिए, क्या आपने जाना कभी क्या होता मनसबदार? लेकिन आज के बाद आप कभी भूलिएगा भी नहीं। जिस तरीके से हम लोग पढ़ा रहे हैं और जिस तरीके से आप लोग उसको अंदर में एक्सेप्ट कर रहे हैं, यकीन मानिए आप कभी NCERT अब नहीं भूलिएगा। कभी दोबारा पढ़ने का तो चांस ही खत्म है। मैं भले कहता हूं दोबारा पढ़ लीजिए, लेकिन मैं दावे के साथ में कहता हूं अगर आप मन से NCERT को जी रहे हैं तो दोबारा पढ़ने के सारे दरवाजे बंद हैं। एक बार में ही सब, सब कुछ आपके दिमाग में जाएगा। मनसबदार शब्द का प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के लिए होता था जिन्हें कोई मनसब यानी कि कोई सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था, और वह मुगलों के द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी जिसके जरिए पद, वेतन, सैन्य उत्तराधिकारी निर्धारित किए जाते थे। पद और वेतन का निर्धारण जात की संख्या पर निर्भर होता था। जात की संख्या जितनी अधिक होती थी, दरबार में अभिजात प्रतिष्ठा उतनी ही बढ़ जाती थी और उसका वेतन भी उतना ही अधिक होता था। कहने का मतलब, मनसबदार का मतलब क्या होता था कि ऐसा व्यक्ति जो सरकारी हैसियत अथवा पद मिलता था जिनको, और यह मुगल में चलाई गई एक व्यवस्था थी, श्रेणी व्यवस्था थी, पद के पद के साथ, वेतन के साथ और सैन्य जो उत्तराधिकारी है, ध्यान रखिएगा, उस पर निर्धारित किए जाते थे। और इनके पद और वेतन जो है निर्धारण जात की संख्या पर होता था। पद और वेतन जिसकी जितनी जात होगी, संख्या होगी जातों की, उतना ही उन्हें इज्जत मिलेगा, जितनी ज्यादा संख्या होगी उतना ही अधिक वेतन मिलेगा। अब थोड़ा सा इसको देख लेते हैं, जात श्रेणियां। ये क्या 5000 जात वाले अभिजात को दर्जा 1000 जात वाले अभिजात से ऊंचा था। मतलब क्या, 5000 जात वाले जो लोग होते थे अभिजात, उनकी जो है इज्जत, उनका जो है प्रतिष्ठा जो होता था वो 1000 जात वाले से अधिक होता था। अकबर के शासनकाल में 29 ऐसे मनसबदार थे जो 5000 जात के पदवी के थे, और औरंगजेब के शासनकाल में ऐसे मनसबदार थे जिनकी संख्या 79 थी। ध्यान रखिएगा, यहां 29, यहां 79 था। क्या इसका अर्थ यह हुआ कि राज का खर्चा बढ़ गया? अब आगे आते हैं। जो सैन्य उत्तराधिकारी मनसबदार को सौंपे जाते थे, जो भी सैन्य उत्तराधिकारी मनसबदार को सौंपे जाते थे, उन्हीं के अनुसार से उन्हें घुड़सवारी सीखने पड़ते थे। मनसबदार अपने सवारों के निरीक्षण करने के लिए लाते थे और अपने सैनिकों के घोड़े को दगवाते थे और सैनिकों का पंजीकरण करवाते थे। इन कार्यवाहियों के बाद इन्हें सैनिकों का वेतन देने के लिए धन मिलता था और मनसबदार अपना वेतन राजस्व एकत्र करने वाली भूमि के रूप में पाते थे, जिन्हें हम क्या कहते थे, जागीरदार। जो भी इनकी सैलरी मिलती थी वो किसमें मिलती थी, भूमि के रूप में ये पाते थे। कोई कट्ठे, डंटे, गज, फुट, मतलब भूमि का टुकड़ा दे दिया जाता था, जो तरकीबन जो है इकताओं के समान थी और इसे जो है इकताओं के समान मानी जाती थी। परंतु मनसबदार और मुक्तियों में भिन्न अपने अपने जागीरों पे नहीं रहते थे और ना ही इन पर जो है प्रशासन जो प्रशासन करते थे। उनके पास अपनी जागीर से केवल राजस्व एकत्र करने का जो है अधिकार था। यह राजस्व उनके नौकरों के लिए एकत्र करते थे, जबकि वे स्वयं देश के किसी अन्य भागों में जो है सेवारत थे। अकबर के शासनकाल में इन जागीरों को सावधानी पूर्वक जो है आकलन किया जाता था, ताकि इनका राजस्व जो है मनसबदार के वेतन में जो है तकरीबन बराबर बराबर रहे। औरंगजेब के शासनकाल तक पहुंचते पहुंचते, अकबर तक तो ठीक था लेकिन औरंगजेब तक पहुंचते पहुंचते स्थिति बदल गई। अब प्राप्त राजस्व मनसबदार के वेतन में बहुत कम था। राजस्व और मनसबदार का वेतन जो है बहुत कम था। मनसबदारों की संख्या में भी अत्यधिक वृद्धि हुई, जिसके कारण जागीर मिलने से पहले एक लंबा इंतजार करना पड़ता था और इन सभी कारणों से जो है वो जागीरों की संख्या में कमी हो गई। फलस्वरूप कई जागीरदार जो थे वो जागीर रहने की कोशिश करते थे कि वे अपना राजस्व वसूल कर सकें और वसूल कर लो। और अपने शासनकाल के अंतिम वर्षों में औरंगजेब ने इन परिवर्तनों पर नियंत्रण नहीं रख पाया और इस कारण से किसानों को अत्यधिक मुसीबत का सामना करना पड़ता। मतलब कि जो भी व्यवस्था है वो अकबर तक तो ठीक है, जैसे भी ये सबको बराबर, सबको इक्वल लेके चल, चल रहा है, यानी सबका साथ और सबका विकास वाली कहानी चल रहा है। लेकिन जैसे औरंगजेब की स्थिति आ जाती है तो सब कुछ जो है धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो जाता है औरंगजेब के टाइम में। अब आते हैं आगे, जब्त और जमींदार। आइए, मुगलों की आमदनी का प्रमुख जो साधन था वो किसानों की उपज से मिलने वाला राजस्व था। मुगलों का जो आमदनी होता था वो किसानों से उपज का मिलने वाला जो कर होता था, राजस्व होता था। अधिकतर स्थानों पर किसान जो है ग्रामीण कुलीन यानी कि मुखिया या स्थानीय सरदारों के माध्यम से राजस्व देते थे। जो भी होते थे ना ग्रामीण कुलीन कहें या कहें मुखिया, वो स्थानीय जो सरदार होते थे उनके माध्यम से राजस्व देते थे। और समस्त जो मध्यस्थों के लिए, चाहे वे स्थानीय ग्रामीण मुखिया हों या फिर शक्तिशाली सरदार हों, मुगलों का एक ही शब्द जमींदार का प्रयोग करते थे। ध्यान रखिएगा, जमींदार का प्रयोग मुगल करते थे। अकबर के राजस्व टोडरमल ने दस साल, ध्यान रखिएगा, दस साल की कालावधि के लिए कृषि की पैदावार, कीमतों और कृषि भूमि को सावधानीपूर्वक सर्वेक्षण किया। दोस्तों एक बात मैं बता दूं, इसमें कोई भी चीज जो है समझने की नहीं है, जैसे बोलते जा रहा हूं सब कुछ आपके दिमाग में पूरा फिट बैठ रहा है। किस तरीके से शासन किया जा रहा है, कैसे अकबर का शासन किया, कैसे औरंगजेब शासन किया, क्या अकबर में कमी रही, क्या औरंगजेब में कमी रही, सारी बातें का जो है उल्लेख करता हुआ आगे बढ़ता चला जा रहा हूं। मैं नहीं सोच रहा हूं कि इसमें दोहराने की जरूरत है क्योंकि सब कुछ आपके दिमाग में है। अब क्या होता है कि अकबर के राजस्व जो है टोडरमल, ध्यान रखिए वो राजस्व जो मंत्री है वो कौन है, टोडरमल, 10 साल तक, 17 से लेकर 80 तक, 1570 से 80 तक कालावधि के लिए कृषि के पैदावार जो है कीमत और कृषि भूमि को सावधानीपूर्वक सर्वेक्षण किया और इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर जो है नगद रूप से कर जो है निश्चित किया गया। प्रत्येक सूबे प्रांत में राजस्व मंडलों को बांटा गया और प्रत्येक के हर फसल के लिए जो है राजस्व दर के जो है अलग सूची बनाई गई और राजस्व प्राप्त करने, ध्यान रखिए, राजस्व प्राप्त करने की इस व्यवस्था को जो है वो क्या कहा जाता था, जब्त कहा जाता था। प्रीलिम्स में आप प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इस व्यवस्था उन स्थानों, ध्यान रखिए, उन स्थानों पर प्रचलित थी जहां पे मुगल प्रशासनिक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे और सावधानीपूर्वक इनका हिसाब रख सकते थे। ऐसा निरीक्षण गुजरात और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हो पाया था। कहां कहां, तो ध्यान रखिएगा गुजरात और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हो पाया था। कहने का मतलब अब जो है टोडरमल दस साल तक जो है इन्होंने क्या किया, निरीक्षण किया कृषि का पैदावार, कीम जो कीमतें हुआ कृषि की भूमि, वो सावधानीपूर्वक किया गया और इन आंकड़ों के आधार पर जो है प्रत्येक फसल को जो है नगद रूप से निश्चित कर दिया गया था यहीं के बाद में, और फिर मंडलों में बांटा गया और प्रत्येक पर हर फसल के लिए जो है राजस्व दर की अलग सूची बनाई गई। राजस्व दर करने इन व्यवस्था को जो है क्या कहा जाता था, जब्त कहा जाता था। राजस्व दर को इन्हें जब्त कहा जाता था। यह व्यवस्था उन स्थानों पर प्रचलित थी जहां पे मुगल प्रशासक अधिकारी भूमि का निरीक्षण कर सकते थे और सावधानीपूर्वक इनका हिसाब भी रख सकते थे। ऐसा निरीक्षण मुगल और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हो पाया था। ऐसा जो है मुगल और प्रांत जैसे क्षेत्रों में संभव नहीं हो पाया था। कुछ क्षेत्रों में जमींदार इतने शक्तिशाली थे कि मुगल जो प्रशास प्रशासकों के द्वारा जो है शोषण किए जाने की स्थिति में वे विद्रोह कर सकते थे। कभी-कभी एक ही जाति के जमींदार और किसान जो है मुगल सत्ता के खिलाफ जो है मिलकर विद्रोह कर देते थे। सत्रहवीं शताब्दी के आखिर से ऐसे किसान विद्रोह को मुगल साम्राज्य में जो है स्थापित चुनौती दी गई। इसके मतलब कहने का मतलब क्या है, मुगल साम्राज्य जो है अब धीरे धीरे जो क्या हो रहा है, धीरे धीरे जो है समाप्ति की ओर चलना शुरू हो गया। अब जमींदार किसान मुगल के खिलाफ मिलकर विद्रोह करना शुरू कर देते हैं कि किसी भी तरीके से मुगल का खिलाफ हो, मुगल को क्या किया जाए, हटाया जाए। और सत्रहवीं शताब्दी के आखिरी में ऐसे किसान विद्रोह मुगल साम्राज्य के जो है अस्तित्व को चुनौती दे दी। अब आते हैं अकबरनामा और आईने अकबरी। ये क्या है, कई बार यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है और इसको आपको ध्यान रखना होगा।
आइए, अकबरनामा और आईने अकबरी क्या है? अकबर ने अपने करीबी मित्र जो है उनका नाम था दरबारी अबुल फजल को आदेश दिया कि वे अपने शासनकाल में इतिहास लिखे। अबुल फजल ने इतिहास 3 जिल्दों में लिखा जिसका शीर्षक था अकबरनामा। ध्यान रखिएगा, अकबरनामा। जिल्द ने अकबर के पूर्वजों का बयान और दूसरी ओर अकबर के शासनकाल की घटनाओं का इसमें बबरन मिल, सॉरी, विवरण मिलता है आईने अकबरी में। किसका मिलता है? आईने अकबरी में अकबर के जो पूरे शासनकाल है उसकी घटनाओं का विवरण मिलता है। और इसमें अकबर के प्रशासन, घराने, सैन्य, राजस्व, साम्राज्य, भूगोल का ब्यौरा भी मिलता है। और इसमें समकालीन भारत के लोगों की जो परंपरा थी, संस्कृति थी, उसका भी विस्तृत वर्णन मिलता। आईने अकबरी जो है सबसे रोचक आयाम है। विविध प्रकार की चीज़ों के फसलों, पैदावार, कीमतों, मजदूरी और जो है राजस्व की सांख्यिका का विवरण भी मिलता। अबुल फजल के द्वारा जो है अकबरनामा लेते हुए अकबर, अकबर यही है। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट में। हमेशा ध्यान रखिएगा अकबरनामा जो है किसने लिखा था, तो याद रखिएगा ये अकबर के पूरे इतिहास के बारे में लिखा गया, उसकी जो प्रगति हुई है उसके बारे में लिखा गया है। और ये जो लिखा गया है अबुल फजल के द्वारा लिखा गया है, ध्यान रखिएगा। चलिए, अकबर की नीतियां नजदीक से एक नज़र में देखते हैं। प्रशासन का मुख्य अभिलक्षण अकबर ने निर्धारित किए थे और इनका विस्तृत वर्णन जो है अबुल फजल के अकबरनामा विशेष आईनी अकबरी में मिलता है। अबुल फजल के अनुसार साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था। यह बताया जाता है कि साम्राज्य कई प्रांतों में बटा हुआ था, जिन्हें सूबा, ध्यान रखिएगा, जिन्हें सूबा कहा जाता था, क्षेत्र कहा जाता था। सूबा जो है प्रशासक सूबेदार कहलाते थे और सूबा का जो शासक प्रशासक होता था वो सूबेदार कहलाते थे, जो राजनीतिक तथा सैनिक दोनों दृष्टि से जो है कार्यों का निर्वाह करते थे। राजनीतिक और सैनिक दृष्टि से जो है निर्वाह करते थे। प्रत्येक प्रांत में एक वित्तीय अधिकारी भी होता था जो दीवान कहलाता था। कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए सूबेदार अन्य अफसरों को अन्य अफसरों को जो है वो सहयोग प्राप्त था, जैसे कि बख्शी, उसके बाद सदर, धर्मार्थ यानी किए जाने वाले कार्य के मंत्री, फौजदार, सेनानायक और कोतवाल यानी कि नगर के पुलिस जो है अधिकारी का। अब जहांगीर की, जहांगीर के जो है दरबार पर नूर जहां का प्रभाव, थोड़ा सा इसको समझिए। मेहरुन्निसा 1611 में जहांगीर से विवाह किया और उसे जो है नूर जहां का खिताब मिलता है। मेहरुन्निसा को जो है नूर जहां का खिताब मिलता है 1611 में, जब जहांगीर से इनकी शादी होती है। नूर जहां हमेशा जहांगीर के प्रति अत्यधिक वफादार रही।
और उसको समय समय पर सहयोग देती रही। नूरजहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए। ध्यान रखिएगा, चांदी के सिक्के किसके सम्मान में? तो ध्यान रखिएगा नूरजहां के सम्मान में, जिनमें एक और स्वयं का खिताब उत्कीर्ण किए थे और दूसरी ओर स्वयं रानी बेगम नूरजहां का नाम जो है गढ़ा हुआ था। दूसरी ओर जो है रानी बेगम का नाम उसमें लिखा हुआ था। बाईं ओर दिया गया दस्तावेज नूरजहां के द्वारा जारी किए गए आदेश फरमान है। यह आदेश फरमान है नूरजहां के द्वारा। चौकोर मोहर बताती है कि उदात्त और महान महारानी नूरजहां जो है पातशाह बेगम के आदेश और गोल मोहर के अनुसार शाहजहां जो है प्रताप के महारानी चंद्रमा जैसी वैभवशाली बन गई थी और उस कामना करते हुए उसे नूरजहां पातशाह इस युग की सर्वोत्तम महिला बने, ऐसी कामना ये कर रहे थे। यहां तक तो क्लियर ही है, नूरजहां उनकी पत्नी है। अब वहाँ पे जो है उनको सम्मान मिलता है, नूरजहां बना जाता है, ऐसे उनका नाम जो रहता है अलग रहता है, लेकिन जैसे ही सम्मान मिलता है इनका नाम जो है नूरजहां, मेहरुनिसा रहता ना, उसके बाद नूरजहां इनका नाम बन जाता है। आगे चलने के बाद इनका काम होता है और इन्हें जो है एक पावरफुल जो है लेडी के रूप में कोशिश करता है औरंगजेब की इसे बनाया जाए। अब आगे अकबर के अभिजात बड़ी संख्या में, ध्यान रखिए, अभिजात अकबर के अभिजात बड़े सेनाओं का संचालन करते थे और बड़ी मात्रा में राजस्व जो है खर्च करते थे। जब तक वे वफादार रहे साम्राज्य का कार्य जो है सफलतापूर्वक चलता रहा, परंतु सत्रहवीं सदी के अंत तक कई अभिजातों ने अपने स्वतंत्र ताने बुने बुन लिए थे और साम्राज्य के प्रति जो है वफादारी के अनेक हितों के कारण जो है कमजोर पड़ गए। उसके बाद धीरे धीरे जो इसके वफादार थे वो सारे के सारे कहीं न कहीं इसके साथ दागेबाजी करना शुरू कर दिए और अपने से स्वतंत्र जो है ताने बुना बुन लिया, जिससे साम्राज्य के प्रति इनकी वफादारी और इनके निजी हितों के कारण जो है कमजोर पड़ना शुरू हो गए। 1570 तक, ध्यान रखिएगा, 1570 तक अकबर और फतेहपुर सीकरी में था। ध्यान रखिए, अकबर जो है फतेहपुर सीकरी में, सीकरी में था, तो उसने उलेमा, ब्राह्मणों और जेसुइट पादरी जो कि रोमन कैथोलिक थे और जरदुश्त धर्म के अनुयायियों के साथ में धर्म के मामले पर चर्चा शुरू की और ये चर्चाएं जो है इबादत खान में हुई। अकबर ने रुचि विभिन्न व्यक्तियों के धर्मों और रीति रिवाज में की थी और इस विचार विमर्श ने अकबर के समझ बनी, जो कि विद्वान धार्मिक रीति और मता मताधंत का बल देते हैं और अक्सर कट्टर होते हैं। इनकी जो है शिक्षाएं प्रजा के बीच में जो है विभाजन और असमंजस्य, ध्यान रखिएगा, असमंजस्य पैदा करती है। और ये अनुभव अकबर को सुलह ए कुल या कहें तो सर्वत्र शांति के विचार की ओर ले गए और सहिष्णुता की यह धारा जो है विभिन्न धर्मों के अनुयायियों में अंतर नहीं करती थी। कहने का मतलब 1570 में अकबर जब फतेहपुर सीकरी में था तो उसने उलेमा, ब्राह्मणों, जेसुइट पादरी जो होते थे, रोमन कैथोलिक होते थे, उनके धर्म के अनुयायियों को अकबर की रुचि विभिन्न व्यक्तियों के धर्मों के रीति रिवाज में थी। वो था कि कोई भी आप धर्म, कोई भी रीति, कोई भी रीति रिवाज जो है आप कर सकते थे और अकबर का भी इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। अकबर की रुचि विभिन्न व्यक्तियों के धर्मों, रीति रिवाजों में थी और इसी विचार विमर्श की वजह से अकबर की समझ बनी और विद्वान राजनीतिक रीति मताधनता पर बल देते हैं। ध्यान रखिएगा, विद्वान जो है धार्मिक रीति, एकदम याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। विद्वान जो है धार्मिक नीति और मताधनता पर बल देते हैं। ध्यान रखिएगा, अक्सर कट्टर होते हैं और वे अक्सर क्या होते हैं, कट्टर होते हैं। उनकी शिक्षाएं प्रजा के बीच विभाजन, असमंजस्य पैदा करती है और ये अनुभव जो है अकबर को सुलह एक कुल या कहें तो सर्वत्र शांति के विचार की ओर ले गए। सहिष्णुता के इस धारणा विभिन्न धर्मों के अनुयायियों में अंतर नहीं करती थी। अब इबादत खान ने अकबर विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ चर्चा करते हुए अब आते हैं इसका, इसके केंद्र बिंदु में जो थे नीति शासकीय एक व्यवस्था थी जो सर्वत्र लागू की जा सकती थी। इसमें केवल सच्चाई, न्याय और शांति पे ही बल दिया जाता है। एक नीति शास्त्र था जिसमें व्यवस्था की गई थी, जिसमें क्या है, सच्चाई, न्याय और शांति पे बल दिया जाता था। अबुल फजल ने सुलह एक कुल के इस विचार को जो है आधारित शासन दृष्टि से बनाने में अकबर की मदद की और शासन ने इस सिद्धांत को जो है जहांगीर और शाहजहां को भी अपनाया था। अब है सुलह एक कुल, ये क्या, इसको थोड़ा सा समझते हैं। अकबर के सुलह कुल नीति में उसके पुत्र जहांगीर इस प्रकार ने वर्णन किया है। ईश्वरीय अनुकंपा के विस्तृत आंचल में सभी वर्गों और सभी धर्मों के अनुयायियों की एक जगह है, इसलिए इस विशाल साम्राज्य में उसकी चर्चाओं और सीमाएं केवल समुद्र तक ही निर्धारित नहीं है, नहीं थी। विरोधी धर्मों के अनुयायियों की ओर की तरह जो है अच्छे बुरे विचारों की ओर जो है जगह थी। यहाँ जो है असहिष्णुता का मार्ग बंद था, जहाँ पे सुन्नी और शिया एक ही मस्जिद में इकट्ठा होते थे और ईसाई और यहूदी एक ही गिरजाघर में जो है प्रार्थना करते थे। ध्यान रखिएगा, ईसाई और यहूदी प्रार्थना करते, उनके संगीत सुनने में जो है सर्वाधिक शांति, सुलह एक कुल, सुलह एक कुल के सिद्धांत पर जो है ये पालन किया गया था। अब थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। अकबर ने कई सांस्कृतिक ग्रंथों के में फारस का अनुवाद कार्यों को संपन्न कराया था। इस उद्देश्य के हेतु तो फतेहपुर सीकरी में एक मकतबा खान या कहें तो अनुवाद ब्यूरो की स्थापना की थी, जहां पे महाभारत, रामायण, लीलावती, योगविष्ट कुछ अन्य उल्लेखनीय सांस्कृतिक ग्रंथ के अनुवाद कार्य भी जो है यहाँ पे चुना गया था। जैसे रज़मनामा जो महाभारत के फारसी अनुवाद है, ध्यान रखिएगा रजनामा जो है, ध्यान रखिएगा कई बार रजनामा जो है महाभारत के फारसी अनुवाद है, जो कि महाभारत की घटनाओं का विस्तृत जो है चित्रण किया जाता है।
अब चलिए नेक्स्ट जो है और लास्ट टॉपिक यही है, सत्रहवीं शताब्दी में और उसके पश्चात जो है मुगल साम्राज्य क्या है, इसको थोड़ा सा समझते हैं। मुगल साम्राज्य की प्रशासनिक और सैनिक कुशलता के फलस्वरूप ही आर्थिक और वाणिज्यिक जो है समृद्धि में वृद्धि हुई थी। विदेशी यात्रियों ने इसे वैसा धनी देश बताया जैसा कि किस्से कहानियों में वर्णित होता है, परंतु यही यात्री इस प्रचुरता के साथ में, ध्यान रखिए प्रचुरता के साथ में मिलने वाली दरिद्रता को देखकर विस्मित रह गए। सामाजिक असमानताएं साफ दिखाई दे पड़ रही थी। शाहजहां के शासनकाल में 20 वर्ष के दस्तावेज से हमें पता चलता है कि ऐसे मनसबदार जिनको उच्चतम पद प्राप्त था कुल 8000 से 445, ध्यान रखिए 8000 में से 445 ही थे जिनको मनसबदारों की एक छोटी संख्या 5.6% थी। साम्राज्यों के अनुमानित राजस्व का 61% स्वयं को उसके सवारों के वेतन के रूप में दिया जाता था। कहने का मतलब जो भी विदेशी आए उन्होंने जब मुगल शासन को देखा तो देख के दंग रह गए, वैसा ही जैसा किताबों में देखते हैं कि भारत जो था सोने का चिड़िया था। लेकिन एक और विषमता भी थी, दूसरी ओर जिस दरिद्रता को देखकर आश्चर्य भी हुआ कि जहां एक ओर समृद्धि जो है पूरी तरीके से बैठी हुई है वैभवशाली, और दूसरी ओर जो है गरीबी जो है मुंह बाए खड़ी पड़ी हुई है। ये चीज भी उन्हें देखने को मिलता है। तो अगर देखा जाए तो एक तरीके से जो है असमानता ही दिख रही थी। इसके साथ साथ में मुगलों में सबसे ज़्यादा शाहजहां के टाइम में स्थिति जो है बहुत बेकार हो गई थी। कुल जो है 8000 मनसबदार थे जिसपे 445 थे, जो कुल मनसबदारों की एक छोटी सी संख्या थी जो साम्राज्य के अनुमानित राजस्व का 61% ही प्राप्त कर सकी थी। मुगल सम्राट और उनके मनसबदार अपनी आय का बहुत बड़ा भाग जो है वेतन और वस्तुएं पे लगा देते थे और इस खर्च में शिल्पकारों और किसानों को लाभ होता था, चूंकि वे वस्तुओं को फसल, ध्यान रखिएगा, फसल की आपूर्ति करते थे, परंतु राजस्व का भार इतना था कि प्राथमिक उत्पादन किसानों और शिल्पकारों के पास में निवेश के लिए बहुत कम बचता था। इसमें बहुत गरीब थे, मुश्किल से पेट भर पाते थे। उत्पादन शक्ति बढ़ाने के लिए अतिरिक्त संसाधन और औजारों और अन्य वस्तुओं में निवेश करने की बात सोच भी नहीं सकते थे। ऐसी अर्थव्यवस्था से ज़्यादा से ज़्यादा धनी किसान, शिल्पकार, समूह, व्यापारी और महाजन इसका लाभ उठाते थे। कहने का मतलब कि मुगल साम्राज्य में अनेक मनसबदार की आय जो है बहुत बड़ा वेतन था, वस्तु जो वस्तुएं थे उस पर लगा देते थे, साथ साथ में जो शिल्पकार होते थे, किसान होते थे, उनको दे दिए जाते थे और बदले में जो है क्या किए जाते थे, इनको इंटरेस्ट के रूप में दिया देना पड़ता था, कर के रूप में देना पड़ता था, एक तरीके से ब्याज लगाना, सूद लगाना वाली कहानी थी।
और इनका ब्याज इतना अधिक होता था, इतना अधिक होता था कि ये जो है दिन प्रतिदिन इनकी स्थिति जो है खराब होते चली गई थी और महाजन जो है इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाने में लगे पड़े हुए थे। और अगर देखा जाए तो आज भी यही इक्कीसवीं कमोबेश है, इक्कीसवीं सदी भी आज भी यही स्थिति है जो स्थिति सत्रहवीं सदी में थी। नेक्स्ट जो है, मुगलों के कुलीन वर्ग के हाथ में बहुत धन था। मुगलों के जो कुलीन वर्ग थे, संपन्न वर्ग थे, उनमें जो है बहुत धन था और संसाधन थे, जिसके कारण जो है सत्रहवीं सदी के अंतिम वर्षों में अत्यधिक शक्तिशाली हो गए। जैसे जैसे मुगल सम्राट सत्ता पतन की ओर बढ़ते गए, मुगल सम्राट जो है सत्ता पतन की ओर बढ़ते गई, वैसे वैसे जो है विभिन्न क्षेत्रों में सम्राट के सेवक स्वयं सत्ता शक्तिशाली केंद्र बनने लगे और इससे जो है नए वंश जो है स्थापित हो गए और हैदराबाद एवं अवध जैसे प्रांतों में अपना नियंत्रण जमाया। यद्यपि दिल्ली और मुगल सम्राट के स्वामी के रूप में ये मान्यता देते रहे। अठारहवीं शताब्दी तक जो है साम्राज्य के कई प्रांत जो है अपनी स्वतंत्रता, राजनीतिक पहचान बना चुके थे। इनके बारे में हम दसवें अध्याय में हम लोग पढ़ेंगे। मतलब क्या, जब दसवें अध्याय पढ़ेंगे तब वहां पे आपको बताएंगे कि अठारहवीं शताब्दी तक जो है साम्राज्य के कई ऐसे प्रांत जो थे जहाँ पे राजनीतिक पहचान बना चुके थे, और दसवें में जो है पूरे क्लियर अच्छे तरीके से इसको समझेंगे। राजा और रानियां, इसको थोड़ा सा देखते हैं। सोलहवीं सदी में मुगलों के लगभग समकालीन संसार के विभिन्न भागों में जो है कई महान राजा रानी थे। इनमें ओटोमन तुर्की के सुल्तान सुलेमान शामिल थे और इनके राजा ओटोमन राज्य का विस्तार यूरोप में, यूरोप की ओर हुआ था। इसने हंगरी में अपने राज्य की जो है अपने साथ मिला लिया और ऑस्ट्रेलिया को जो है घेर लिया। ऑस्ट्रेलिया ने ऑस्ट्रिया को घेर लिया। इसने फौज, फौजों में बगदाद और इराक का भी जो है हथिया लिया था। बगदाद और इराक तो इसको भी हथिया लिया था। मोरक्को में इसका जो है उत्तर अफ्रीका का बहुत बड़ा हिस्सा जो है ओटोमन सत्ता को मानता था। सुलेमान ओटोमन नौसेना का पुनर्गठन किया और पूर्व मध्य सागर में इलाकों की ओर से नौसेना का प्रभुत्व की वजह से स्पेन की ओर जो प्रतिस्पर्धा हुई। अरब सागर में इस नौसेना ने पुर्तगालियों और पुर्तगालियों को चुनौती दी। सम्राट ने अल कानूनी, ध्यान रखिए अल कानूनी का खिताब दिया गया क्योंकि उसके शासनकाल में बड़ी संख्या में नियम कानून बनाए गए, बहुत बड़ी संख्या में। और इस नियमों का लक्ष्य यह था कि बढ़ते हुए साम्राज्य को विभिन्न क्षेत्रों में ध्यान रखते हुए प्रशासनिक तरीकों को जो है मानवीकरण किया गया ताकि किसानों को बेगार और भारी भरकम कर से इसको बचाया जा सके। और आगे चलकर सत्रहवीं सदी तक ओटोमन क्षेत्र का जो है सार्वजनिक व्यवस्था का पतन हो गया तो सुलेमान कानूनी को काल को आदर्श शासनकाल के रूप में जो है याद किया जाने लगा। अकबर के अन्य जो समकालीन शासक के बारे में पता लगाइए और इंग्लैंड के शासक रानी एलिजाबेथ पंद्रह सौ अंठावन से सोलह सौ तीन में ईरान के सफाविद शासक शाह अब्बास और इसने जहां तक ज्यादातर जो है विवादास्पद रूसी शासक जार जो है इवान चतुर्थ बेसिलेविच 1530 से चौरासी तक जो है इवान दी, ध्यान रखिएगा, इवान दी टेरिबल नाम से कुख्यात था। कहने का मतलब ये चीज़ जो आपको पढ़ाते हैं हम लोग विश्व इतिहास पढ़ेंगे, अगर आप जो है इतिहास के जो वैकल्पिक वाले में होंगे, ऑप्शन लिए होंगे, उनको तो ये पढ़ना ही पढ़ना, बस थोड़ा सा इसको समझने भर का दे रहे, इसमें समझने का कुछ भी नहीं। सोलहवीं सदी का समय होता है, मुगलों का लगभग समकालीन जो है संसार के विभिन्न भागों में कई महान राजा रानी थे। इसी में ओटोमन जो तुर्की थे, इसके सुल्तान जो सुलेमान थे वो शासक बने और धीरे धीरे इस व्यवस्था को इस तरीके से सुदृढ़ किया गया, धीरे धीरे मिलाना शुरू कर दिया क्षेत्रों को। उसके बाद धीरे धीरे करते करते ऑस्ट्रिया, अफ्रीका, मोरक्को, ये सारा का सारा क्षेत्र जो है इनके अपने ओर मिला लिए। और किसी भी हालत में जिस तरीके से किसानों का बढ़ता बोझ है, जिस तरीके से गरीब आदमियों की स्थिति खराब है, तो उनको देखते हुए इस पर काम किया जाता जिससे कि किसी तरीके से सुदृढ़ हो सके। तो यही थी पूरी की पूरी कहानी आज की चौथी चौथे चैप्टर की। अब आप क्वेश्चन लिखिएगा और मुझे भेजिएगा। और हाँ, आपसे जाते जाते बस इतनी सी आग्रह है कि जितनी मेहनत से, जितनी मिन्नत से और जितनी शिद्दत से मैं इस वीडियो को बना के आपको देता हूँ, आप प्लीज़ उतनी ही मिन्नत और शिद्दत से इस वीडियो को शेयर कीजिए, प्लीज़ कीजिए शेयर। मैं इसलिए नहीं कहता हूँ कि इससे मुझे फ़ायदा होगा, मेरी पॉपुलैरिटी हर बहुत बढ़ेगी, ऐसा कुछ नहीं, मुझे कोई पॉपुलैरिटी नहीं चाहिए, मुझे बस आपका प्यार चाहिए, बस इसके सिवा मुझे कुछ नहीं चाहिए। और ये ऑनेस्टली बोलता हूँ, दिल पे हाथ रख के, मुझे बस उन लोगों के पास इस वीडियो को पहुंचाइए जो लोग पटना, दिल्ली, प्रयागराज जैसे बड़े शहरों में लाखों रुपया नहीं बहा सकते हैं। अगर ये दे दीजिएगा तो उनका प्रीलिम्स और मेंस दोनों क्लियर हो जाएगा। इतना ज़रूर कीजिए। Thank you, नमस्कार।